आपका सेक्स टाइम जो पहले 10 सेकंड हुआ करता था, 20 सेकंड हुआ करता था, 30 सेकंड हुआ करता था या एक मिनट हुआ करता था, अब आप देख पाएंगे कि वो टाइमिंग कम से कम पाँच मिनट, छः मिनट, सात मिनट तक जा रहा है। दोस्तों, शीघ्र पतन के लिए यानी प्रीमैच्योर इजैकुलेशन के लिए होम्योपैथी में ढेरों मेडिसिन अवेलेबल है, जो कि अपनी अपनी जगह अपनी अपनी सिम्टम्स के अनुसार काम करती है। उसी में से एक बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है होम्योपैथी में शीघ्र पतन के लिए, जो कि बहुत ही बढ़िया काम करता है, जिसका नाम है टाइटेनियम मेटालिकम। तो आज इस वीडियो में हम लोग इसी मेडिसिन के बारे में बात करने वाले हैं, टाइटेनियम मेटालिकम के बारे में बात करने वाले हैं कि हम लोग इसे कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका क्या सिम्टम्स देखने पर हम इसका प्रयोग कर सकते हैं पेशेंट का ऊपर या अपने ऊपर। तो आज हम लोग इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैं Dr. Supriya Dutta और आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Homeo Care Tips पे। दोस्तों, टाइटेनियम एक मेटल होता है और इसको ट्राइचुरेशन करके होम्योपैथिक मेडिसिन बनाई जाती है, जो कि कमाल का मेडिसिन निकल के आता है शीघ्र पतन की प्रॉब्लम के लिए। और भी बहुत सारी कंडीशन में इसका इस्तेमाल होता है, लेकिन हम लोग बात कर रहे हैं शीघ्र पतन को लेकर। तो प्रीमैच्योर इजैकुलेशन में बहुत ही बढ़िया काम करते हुए देखा गया है इस मेडिसिन का प्रयोग से। तो जब भी टाइमिंग का प्रॉब्लम को लेकर कोई पेशेंट आता है, शीघ्र पतन का प्रॉब्लम को लेकर कोई पेशेंट आता है, तो जो भी पेशेंट मेरे पास शीघ्र पतन की प्रॉब्लम को लेकर आता है, टाइमिंग की प्रॉब्लम को लेकर आता है, तो मैं वहाँ पे इस मेडिसिन को रिकमेंड करने से पहले सिर्फ दो से तीन सिम्टम देखता हूँ। अगर मुझे ये मैच होता हुआ दिखता है पेशेंट का अंदर, तो मैं बिल्कुल एक सेकंड भी वेस्ट नहीं करता हूँ इस मेडिसिन को रिकमेंड करने से। अब इस मेडिसिन की अगर सिम्टम्स की अगर बात करें तो पहला सिम्टम जो पेशेंट का अंदर मैं देखता हूँ कि पेशेंट का बॉडी के अंदर मसल में या हड्डियों में, जॉइंट्स में कोई दर्द है या नहीं, कोई पेन है या नहीं, कोई स्टिफनेस जैसी दर्द है या नहीं, चाहे हल्का दर्द हो या ज़्यादा दर्द हो, कोई कहने का मतलब कोई दर्द पेन है या नहीं, मसल में, पूरी बॉडी की मसल में या बोन्स में, हड्डियों में कोई पेन है या नहीं, ये मैं देखता हूँ। और उस पेन के साथ साथ बॉडी में कमजोरी है कि नहीं, थकावट है कि नहीं, वीकनेस है कि नहीं, ये भी देखता हूँ। अगर ये भी मैच हो जाए तो फिर बहुत ही बढ़िया यहाँ पे जो है प्लस पॉइंट लग जाता है टाइटेनियम के लिए। इसका नेक्स्ट सिम्टम जो पेशेंट का अंदर मैं देखता हूँ वो ये है कि इसका पेशेंट का अंदर चेंज ऑफ वेदर से इसको परेशानी हो जाता है, चेंज ऑफ वेदर से इनको कोराइजा हो जाता है, सर्दी हो जाता है, जुकाम हो जाता है। साल में कम से कम पेशेंट को दो से तीन बार सर्दी होता है। अब इस मेडिसिन की थर्ड सिम्टम के अंदर मैं दो चीज़ देखता हूँ। एक है पेशेंट का स्किन यानी त्वचा, दूसरा है आई यानी आंख। स्किन की अगर बात करें तो स्किन में हम ये देखते हैं कि पेशेंट का त्वचा में कोई एक्जिमा, सोराइसिस ये सब कुछ होता है कि नहीं, खुजली होता है कि नहीं, या पहले हुआ था, पास्ट में हुआ था वो ठीक हो गया, ऐसा भी कोई हिस्ट्री है कि नहीं, ये भी हम देखते हैं। अब आंख की सिम्टम की अगर बात करें तो इस पेशेंट को थोड़ा देखने में परेशानी होता है, उसको थोड़ा धुंधलापन सा दिखता है। जब भी पेशेंट नीचे बैठा हुआ है, फ्लोर पे सोया हुआ है या खटिए पे सोया हुआ है, बेड पे सोया हुआ है, जब भी वो अचानक से उठता है तो पहला कुछ सेकंड के लिए उसका आंख का सामने थोड़ा सा धुंधलापन सा रहता है। हालांकि किताब में तो ये दिया हुआ है कि पेशेंट को वर्टिकल हेमियोपिया होता है, यानी उसको हर चीज़ का आधा दिखता है, एक साइड का दिखता है, एक साइड का नहीं दिखता है, या उसको देखने का जो एंगल है वो दिन पर दिन कम होता जाता है। तो दोस्तों ये कुछ सिम्टम्स मैं पेशेंट का अंदर देखता हूँ शीघ्र पतन की प्रॉब्लम के लिए टाइटेनियम को रिकमेंड करने से पहले। लेकिन टाइटेनियम के लिए जो पहला सिम्टम हमने आपको बताया है कि पेशेंट का बॉडी में, मसल में या हड्डियों में दर्द होता है, पेन होता है, स्टिफनेस सी कोई दर्द होता है, अकड़न सी होता है, कोई कटकट सी आवाज़ आती है मसल में, तो ये जो सिम्टम हमने आपको बताया ये बहुत ही प्रोमिनेंट है। ये टाइटेनियम का बहुत ही खास सिम्टम होता है। और साथ ही साथ अगर पेशेंट का बॉडी में कोई वीकनेस है, कमजोरी है, थकावट है, तब तो फिर ये बहुत बड़ा बिग प्लस पॉइंट हो जाता है टाइटेनियम को रिकमेंड करने के लिए। और टाइटेनियम का सिम्टम्स अगर आपका अंदर मैच होता है और अगर आप इसे लेना चाहते हैं शीघ्र पतन की प्रॉब्लम के लिए, तो इसे आप सिक्स सी एच पावर में लेकर आइए। Titanium metallicum six C H potency में आप लेकर आइए। मैं इसका पिक्चर लगा देता हूँ स्क्रीन पे, उसको आप देख लीजिए या उसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। और इसका दो दो बूंद आपको दो चम्मच पानी के साथ मिलाकर सुबह दोपहर शाम आपको कंटिन्यू एक महीना आपको लेना है। एक महीना आपको टाइटेनियम सिक्स सी एच में आपको दो दो बूंद दो चम्मच पानी के साथ मिक्स करके सुबह दोपहर शाम कंटिन्यू आपको एक महीना आप लीजिए। उसके बाद आप उसको स्टॉप कर दीजिए, बंद कर दीजिए। फिर उसके बाद आप टाइटेनियम को थर्टी सी एच में लेकर आइए, तीस पावर में लेकर आइए और उसका दो दो बूंद सुबह दोपहर शाम आप कंटिन्यू पंद्रह दिन लीजिए। सुबह दोपहर शाम दो दो बूंद दो चम्मच पानी के साथ मिलाकर पी लीजिए। पंद्रह दिन लेकर आप इसको ही बंद कर दीजिए। और इतना में ही आप देख पाएंगे कि आपका शीघ्र पतन की समस्या पूरी तरह जड़ से समाप्त हो गया है। आपका सेक्स टाइम जो पहले दस सेकंड हुआ करता था, बीस सेकंड हुआ करता था, तीस सेकंड हुआ करता था या एक मिनट हुआ करता था, अब आप देख पाएंगे कि वो टाइमिंग कम से कम पाँच मिनट, छः मिनट, सात मिनट तक जा रहा है। तो दोस्तों ये था एक short video about titanium metallicum. मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर ये वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उसका बगल में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। So thank you very much and have a good day.